आज की इस वीडियो में हम Z Unmall Cinema 2 चनल के बारे में बात करेंगे DD Fridish की ओडियंस के लिए Z Unmall Cinema 2 भी आने वाला है जब कि इससे पहले बात करें तो Z Unmall Cinema भी DD Fridish पर पहली बार आया था लिकिन इस बार होगा ये कि Z Unmall Cinema 2 के वर DD Fridish पर ही नहीं बल्कि सभी उन DTH प्लैट्फोंस पर भी लॉंच होने जा रहा है जो कि आप अपने गर पर इस्तिमाल करते हैं जैसे कि Tata Play, Dish TV, D2H, Sun Direct, Eater Digital TV इन सभी पर जो है Z Unmall Cinema 2 को देखा जाएगा लेकिन फिलहाल बात करें तो Z Unmall Cinema 2 को जो है फिलहाल Dish TV और D.D.Fridish को बोगता देख नहीं पा रही है उसका कारण ये है कि अभी तक Z वालों को जो है क्लिरंस नहीं मिल पा रही है इस चनल को शुरू करने की लेकिन फानली इन्होंने जो है अभी हाल ही में क्लिरंस को हासिल कर लिया है 26 अपरेल 2024 के तारीक ताय कर दी है अपने Z Unmall Cinema 2 को लौंज करने की तो 26 तारीक से आप अपने D.D.Fridish और Dish TV के बोक्सिस पर देख सकेंगे लेकिन अगर हम बात करते हैं Tata Play या Sun Direct और किसी DTS प्लैटफोर्म के घरापो के लिए तो वो अभी भी देख सकते है Z Unmall Cinema 2 की टेस्टिंग जो है वो शुरू हो चुकी है और हमने आपको पहले भी कहीं बार वीडियो में बताया है कि Z Unmall Cinema 2 किसी नए लाइसंस के नाम से नहीं बल्कि पुराने existing channel को बंद करने की जगा पर इन ने चो channel है Z Unmall Cinema 2 को introduce कर रहे है यानि कहने का मतलब यह है कि Z वालों का एक existing channel है एक मुझूता channel है जो बंद होने वाला है 26 अपरेल से और उसी की जगा पर Z Unmall Cinema 2 ने अपनी जगा बनाई है channel का नाम तो शबर आप जानी चुके होंगे अब तक channel का नाम है Z GANGA जी गंगा एक भोजपुरी entertainment का channel हुआ करता था और जी गंगा को हम उससे पहले बिग गंगा के नाम से भी जाना करते देख और उससे पहले बिग मैजिक गंगा के नाम से जब यह अनलाइन्स का हिस्सा हुआ करता था लेकिन जब से जी ने इसको क्रीदा उसको नाम बिग गंगा दिया और बिग गंगा के बाद यह जी गंगा मेरी ब्रेंड हुआ काफे अच्छे कासे भोजपुरी करागरम भी इस पर चलाए गए लेकिन भोजपुरी ओडियंस ने इसे खास प्यार नहीं दिया कहली आ जाएं तो भोजपुरी जो ओडियंस है वो mostly हिंदी सीरिल्स को देखना जादा पसंद करती है और फिल्मों में बात करें तो वो शाद फिल्मों को जादा तर भोजपुरी में देखना पसंद करते हैं तो इसी ही रिजन से जो है इन्होंने जी गंगा को बंद करके एक नया हिंदी मूवी चनल जी अनमोल सिनमा 2 को लौच करने का फैसला कर दिया जी अनमोल सिनमा 2 को तो एक तरिक से ही लौच होना था लेकिन Ministry of Information and Broadcasting की और से चनल के नाम को बदलने की जो अनुमती थी वो नहीं दी गई समय पर नहीं दी गई इसी रिजन से जो है इनको थोड़ा सा समय इंतजार करना पड़ा और करीबन अपराल के 24 से 25 दिन निकल जाने के बाद ये 26 अपराल 2024 से फानली लाइव हो जाएगा अब सबीके टीवी स्क्रिल्स पर फिरहाल जी गंगा को जो है आप देख सकते हो अपने से भी तमाम डीटेस प्लाटफोर्म्स पर उसी की जगह पर जी अनमोल सिनमा 2 के टेस्टिंग भी शुरू हो गई है जैसे के आप सामने एक छोटी सी तस्वीर देख सकते हो इस पर साथ दिखाया गया है कि जी अनमोल सिनमा 2 का जो लोगो है वो जी गंगा की जगह पर आ चुका है और एक कुछ देर रहने के बाद अपने आप वापिस से रिवाट हो जाता है जी गंगा के लोगों में तरीक से जो है यही चनल रिवरड आपके लिए होने वाला है फिलहाल जी अनमोल सिनमा 2 को जो भी देखना चाता है वो सट डिरेक्ट में टाटा प्लेए में और डेटुवेच में और एटर डिश्टल टिवी में देख सकता है और बाकी बात दिश्टीवी और डेटीवर डिश्ट के गरागों के लिए जिंक सूपर अपरेल से लाइब हो जायता है उमीद करतों इन्फोर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी चारव में पहली बार आए है तो सब्सक्रेब जोग कीजिए राद नमस्कार